China एक ऐसा देश जिसके हर कदम पर दुनिया की पैनी निगाह बनी रहती है। कारण है चीन की कूटनीतिक चालें। हाल ही में जर्मनी ने चीन को चेतावनी देते हुए कहा है कि चीन जल्द से जल्द बर्लिन में अवैध रूप से चलाए जा रहे अपने Secret Police Stations को बंद कर दे। ऐसी ही चेतावनी UK ने भी चीन को जारी की थी। यही नहीं, America में एफबीआई भी चीन के इन Secret Police Stations का पर्दाफाश कर चुकी है, जिसके तहत मैनहट्टन शहर से दो चाइनीज लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था। इनके अलावा Canada, नीदरलैंड्स जैसे देश भी चीन को अपने Secret Police Stations बंद करने के लिए कह चुके हैं। यानी कुल मिलाकर दुनिया के हर कोने से ऐसी खबरें आ रही हैं कि चीन उनके देशों में अवैध रूप से अपने Secret Police Stations चला रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर ये Secret Police Stations हैं क्या? इन Police Stations में तैनात फोर्स आखिर क्या काम करती है और क्यों दुनिया को चीन के इन Secret Police Station से सतर्क रहने की जरूरत है? आज इस वीडियो में बात होगी इन्हीं सवालों पर। नमस्कार, मैं हूं bhupinder soni और आप देख रहे हैं Uncut. चीन के इन Secret Police Stations का सच इतना डार्क है कि कोई सोच भी नहीं सकता। स्पेन के एक human rights group Safeguard Defenders ने साल 2022 में चीन के इन Secret Police Stations पर एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसे नाम दिया गया था 110 ओवरसीज। 21 पन्नों की इस रिपोर्ट में चीन के इस काले सच से पर्दा उठाया गया है। रिपोर्ट में पहले China का वर्जन बताया गया है कि China इन Police Stations को सर्विस स्टेशंस कहता है और इन्हें शुरू करने के पीछे China का इरादा उन चीनी नागरिकों की धरपकड़ करना है जो ऑनलाइन फ्रॉड्स में शामिल होते हैं। चीन के मुताबिक हांगकांग, ताइवान और चीन के नागरिकों को ऑनलाइन फ्रॉड का शिकार बनाया जाता है, जिसमें चीनी नागरिक ही शामिल होते हैं। बस इन्हीं को पकड़ने के लिए ये सर्विस स्टेशंस बनाए गए हैं। चीन ने 9 देशों की एक लिस्ट तैयार की है जो चीन में फ्रॉड करने वाले चीनी नागरिकों को पनाह देते हैं और चीन ने अपने देश के लोगों को ये एडवाइजरी भी जारी कर रखी है कि वो इन 9 देशों में बिना किसी ठोस कारण के ना रुकें। लेकिन सेफगार्ड डिफेंडर्स का कहना है कि चीन इन ऑनलाइन फ्रॉड्स की आड़ में जो Secret Police Station चला रहा है उनमें से इन 9 देशों में सिर्फ एक स्टेशन है, जबकि यूरोप में चीन के इन Secret Police Stations की भरमार है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2018 में सबसे पहले China के डिस्ट्रिक्ट फूजियान ने इन ओवरसीज फ्रॉड्स को रोकने के लिए सर्विस स्टेशंस खोले थे और इनकी सफलता के बाद ही XI Jinping की चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का समर्थन इन्हें मिला था। अब लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि इन सर्विस स्टेशंस के जरिए चीन कैसे अपने ही नागरिकों के मानवाधिकार का उल्लंघन करता है। रिपोर्ट के मुताबिक चीन पहले ऐसे लोगों की लिस्ट बनाता है जो उनकी नजर में अपराधी हैं और वो दूसरे देशों में पनाह लिए हुए हैं। फिर इन लोगों की लिस्ट इन Secret Police Stations को भेजी जाती है, जहां से इन लोगों को चीन वापस लाने के लिए तीन तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है। पहला तरीका होता है चीन में रह रहे उस शख्स के परिवार को टारगेट करना, जिसके तहत उस शख्स के फैमिली मेंबर्स को धमकाया जाता है, उन्हें तंग किया जाता है और अगर फिर भी वो शख्स चीन की बात ना माने तो फैमिली मेंबर्स को डिटेन कर उन्हें जेल तक भेज दिया जाता है। यही नहीं, उन्हें मिलने वाली हर सरकारी सुविधा से अलग कर दिया जाता है और बच्चों को सरकारी स्कूलों में पढ़ने से बैन कर दिया जाता है। उनका बिजली पानी तक बंद कर उनके घर पर भी बुलडोजर चला दिया जाता है, जिससे उस शख्स पर इतना प्रेशर डाल दिया जाए कि इससे पहले कि वो अपनी बेगुनाही साबित कर पाए, उसे चीन वापस लौटने पर मजबूर होना पड़ता है। दूसरे तरीके के तहत उस शख्स को सीधे अप्रोच कर ऑनलाइन धमकाया जाता है, फिर अंडरकवर एजेंट को उसके पीछे लगाया जाता है या चीनी सरकार भाड़े के लोगों के जरिए उन्हें धमकाती है, हरास करती है ताकि वो चीन वापस लौटने पर मजबूर हो जाएं। तीसरा तरीका सबसे खतरनाक है, जिसे कहते हैं direct kidnapping on foreign soil, यानी लोगों को किडनैप कर अवैध तरीके से चीन वापस लाया जाता है और ये सब उस देश की सुरक्षा एजेंसियों को बिना बताए किया जाता है। यानी चीन इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी के सिद्धांत पर नहीं चलता और अपनी शर्तों पर किसी भी शख्स को एबडक्ट कर लेता है और वो भी इंटरनेशनल कानूनों की धज्जियां उड़ाते हुए। अब लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि ये पुलिस स्टेशंस चीन की एजेंसियों के जरिए कैसे चलाए जाते हैं। चीन के इस ऑपरेशन का नाम है फॉक्स हंट ऑपरेशन, जिसे रन करती है Chinese ministry of public security यानी एमपीएस। China का ये फॉक्स हंट ऑपरेशन चीन के ही स्काईनेट ऑपरेशन का एक बड़ा हिस्सा है, जिसे नेशनल सुपरविजन कमीशन यानी एनएससी रन करता है। सितंबर 2022 में चीन ने anti telecom and online fraud law यानी एटीओएफएल बनाया था, जिसके तहत विदेशों में रह रहे चीन के लोगों को फ्रॉड के तहत चार्ज किया जाता है। यानी अगर इस लॉ के तहत किसी का नाम दर्ज कर लिया जाए तो चीन में रह रहे उसके परिवार और उस शख्स की जिंदगी चीनी एजेंसियां नर्क कर देती हैं। सेफगार्ड डिफेंडर्स की रिपोर्ट के मुताबिक चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने इस एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए साल 2021 में 70 लोगों की एक टास्क फोर्स भी बनाई थी। इन पुलिस स्टेशंस को China Service Stations की आड़ में चलाता है, जिनका काम विदेशों में रह रहे चीनी नागरिकों को सुविधा मुहैया करवाना होता है, जैसे उनका ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट रिन्यू करना। लेकिन दुनिया के लिए चीन के ये पुलिस स्टेशंस खतरा क्यों है? आज की बात करें तो दुनिया के तिरपन देशों में चीन के 102 Secret Police Stations चल रहे हैं। नवंबर 2022 में यूएस, UK, Canada, नीदरलैंड्स और जर्मनी समेत 12 देशों ने इन स्टेशंस के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन शुरू की थी क्योंकि ये स्टेशंस उन देशों के कानून की धज्जियां उड़ा रहे थे। हालांकि अफ्रीका और एशिया में कुछ देश ऐसे भी हैं जिन्होंने चीन के साथ इसे लेकर एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं। इनमें इटली भी शामिल है, लेकिन बाकी देश इससे खफा हैं। उन्हें लगता है कि इन स्टेशंस के जरिए चीन उन देशों के कानून को अपने हाथ में ले रहा है। दूसरा, चीन ऐसे नागरिकों को भी टारगेट कर रहा है जो चीन के राज दुनिया के सामने मुखर होकर रखते हैं। तीसरा और सबसे अहम कारण है कि इन स्टेशंस के जरिए चीन उन मुल्कों में जासूसी को भी अंजाम देता है जिसका शक एफबीआई ने भी जताया था और इसे लेकर कुछ गिरफ्तारियां भी की गई थी। यही नहीं, 2022 में इंडोनेशिया में हुई जी ट्वेंटी समिट के दौरान Canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने शी जिनपिंग के सामने भी इस मुद्दे को उठाया था। हालांकि चीन दुनिया के सामने एक्सपोज होने के बाद भी सेफगार्ड डिफेंडर्स की इस रिपोर्ट को बायस बताता है और अपने स्टैंड पर अड़ा हुआ है कि कोरोना महामारी के दौरान चीनी नागरिकों की मदद करने के लिए इन सर्विस स्टेशंस को खोला गया था। तो ये है चीन के Secret Police Stations की पूरी कहानी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Uncut. शुक्रिया।